हलो फ्रेंट्स वल्कम तो स्टड़ी भारत स्टड़ी भारत में मैं अमन वहरा आप सबी का हार्दिक स्वागत करता हूं तो फ्रेंट्स आज हम करेंगे टीचिंग अप्डूट का लेक्चर नमबर 30 यह लास्ट लेक्चर है टीचिंग अप्डूट का तो इसके बाद हम सीध देली वीडियो और PDF चाहिए तो आप हमारा WhatsApp और Telegram जोइन कर सकते हैं उसके लिए next slide में information देखाए वो देख सकते हैं या description box में दीके number पे आप हमें contact कर सकते हैं पेपर 1 और पेपर 2 का फ्री में कोर्स करने के लिए जोड़ी हमारे चैनल के साथ अगर आपका पेपर 2 Political Science, History और Geography है तो डेली वीडियो आरा है इसका हमारे YouTube चैनल पर वीडियो के देखे साथ में notes में लते जाएए आपकी तहरी फ्री में हो जाएगे आपको कोई भी class जोइ करके बैल आइका दबाना है जिससे आपको notification मिलता रहेगा फ्री कोर्स का आपको अगर डेली वीडियो और PDF लेक्चर भी चाहिए तो आप हमारा पेपर 1 पेपर 2 का paid course भी जोइन कर सकते हैं paid course के लिए आपको हमारा WhatsApp और Telegram जोइन करना पड़ेगा जिसमें आपको डेली वी क्यूशन और Computer Assistant evaluation में दॉना में difference कैंदेखें, कम्यूटर बेस अस्स defense assessment इस commonly directly made via computer, whereas Computer Assistant Assessment is used to manage और support the assessment process, Example are the optical mark reader used to score mcqs and database programs used to record student marks ठीक है फ्रेंज देखें इसमें कहा है कि जो computer-based assessment है वो commonly मनला कि commonly क्या है वो computer के जरीए होता है यहां कि जो computer-based assessment है जो computer-based जो evaluation है जो computer-based evaluation है जो assessment है जो computer-based evaluation को support करता है यानि कि जो computer-based evaluation है वो computer के तुआ होता है तो जो computer-based evaluation को support करता है ठीक है एक्जाम्पल के पर माननके चलिए कि जैसे mcqs है ठीक है अब जैसे स्टुडेंट ने mcqs उसको आए ऑनलान एक्साम है उसने mcqs कर दिये ठीक है अब उसने कितने mcqs किये कितने सहीते कितने क्रेक्ट है वह कुन देखेगा computer assist evaluation ठीक है इनकी कि जो computer based evaluation है वहाँ पे उसको mcqs करने है तो वह कितने गलत है कितने सही है marking क्या है वह क computer based evaluation the term computer based evaluation and computer assist evaluation may seem to be similar as both involve the use of computer in conducting test यानकी जो computer based evaluation है जो computer assist evaluation है दोनों को similar माल लिया जाता है क्योंकि दोनों में है computer का प्रियोग होता है हम यह कई बार सदारंग बाश्चा में मानके चलते हैं कि computer based evaluation भी वही है और computer assist evaluation भी वही है पर दोनों में difference है ठीक है दोनों को same क्यों माना जाता है कि कि दोनों में computer गईगा आप में पर दोनों में फिर भी difference होता है computer based evaluation implies the use of online quizzes and test where the candidate can attempt the paper on computer यान की computer based evaluation क्या चीज है इसमें बच्चों को online test दिया जाता है online quiz दिये जाते हैं ठीक है तो जिसमें क्या होता है कि जो paper होता है वो बच्चों को computer के उपर करना होता है यान कि जब आप UGC net के exam देने जा रहे हो कहते हैं इस बार online exam है तो जो आपको पहले paper में exam आ रहा था तो आपको वही same pattern आपको computer के अंदर दिखाई दे रहे हैं तो इससे क्या होगा यहनकि जो आपका test हो रहा है जो आपका अब computer पर हो रहा है तो यह किसके अंदर आएगा यह computer based evaluation के अंदर आएगा the test can be uploaded online and students will be given its link so that they can access it anywhere जो टेस्ट है computer based evaluation में वह test online upload होते हैं तो student को एक link की दिया जाता है तो उस link को वह कहीं भी access कर सकते हैं यानिकि अगर student को कहीं पर test देना है तो online test देना है तो यह बात में कि उसको कोई class attend करने पड़ेगा कुछ करना पड़ेगा वह कहीं पर भी हो क तो वो इसको test को देख सकता है जैसे मान के चलिए कि आपने अगर mock test के त्यारी करनी है तो आपको बहुत सारी जो online test जो मिल जाएंगे तो आप दिन में राज में जब मर्जी इसको test को देख सकते हो ठीक है इट इस यूज इन मूक्स online course online mock test अभी जो मूक्स ठीक है अभी ज test और जो मूक जो एक platform है government का online course का इसमें भी का इसमाल होता है another way of using computer-based evaluation is for students to visit the designated examination center and take the test ठीक है एक तो हो गया आपका online test के आप घर पर बैठे देख सकते हो एक और वे है computer-based evaluation का कि आपको किसी examination center में जाना पड़ेगा online test देने के लिए ठीक है जैसे कि आप मानके चले कि अभ होने भी पाला है June 2019 में अब आपको वहाँ पर computer-based जो test देना है पर आप उसको घर बैठे नहीं दे सकते आपको वहाँ पर जाना पड़ेगा exam center में तो कहने के बाद यह कि पहले तो एक test होता है कि जो आप घर बैठे दे सकते हो एक वह test होता है कि जब आपको किसी examination center में जो आपको allotted है जो आपको बताया जाता है वहाँ पर आपको test दाकर देना पड़ता है जब आप यहन की जब आप June 2019 का आप एक्जाम देने जा रहे तो आप किसी center में जाके दो गए ना होगा वहाँ पर आपको वहाँ पर जाके देना पड़ेगा अभी जो competitive exam है ठीक है जैसे अभी UGC net का exam हो गया वह आपको इसमें करवाए जाएगा अभी तक्रेवन देखिए कि online system online सारे टेस्ट हो रहे है अभी UGC net का exam है उसके बाद यह देखिए कि जो test है कि SSC हो गया या कोई exam हो गया इसारे आप computer based हो रहे है ठीक है तो competitive exam क्या है वो online test है वो किसके अंदर आते हैं वो आते हैं computer based evaluation के अंदर तो यह था computer based evaluation ठीक है तो NTA also use this methods where candidates will appear in UGC net paper in the examination center allotted to them देखें वही है कि NTA भी अब जो इसका use कर रहा है अभी UGC net जिनका exam देना है उनको जो examination center allotted होगा जो पताया जाएगा वहाँ पे जाके जो student है वह वहाँ पे जाके UGC net का paper देंगे it can be used for both objective and descriptive question इसमें कहा है कि objective question भी होंगे descriptive question भी होते हैं ठीक है friends अभी जैसे आप देखें कि जो banking के जो exam होते ना अगे जाके जो banking exam है उनमें जो letter writing है या application है या कुछ भी जो उनका main exam होता है जो bank का एंकि जो banking का main exam होता है वो भी अब computer based ही होता है उसमें कहें descriptive question पूछे जाते हैं ठीक है तो यहनकी जब होए computer based evaluation यहनकी computer based test देना है तो वह objective भी होगा वह साथ में वह descriptive भी हो सकता है तो फ्रेंट से बात करते हैं computer assist evaluation की अब देखिए कि हमने computer based evaluation है हमने दिया test ठीक है computer based में हमने अभी test दे दिया है यहनकी computer assisted evaluation क्या तरीका है यह वो तरीका है जिसमें देखा जाता है कि जो computer की ऊपर बच्चन टेस्ट दिया था वह कितना सही है कितना गलत है ठीक है तो यहनकी computer based evaluation की marking करना marks देना किसके अधाम है computer assist evaluation का ठीक है फैंस तो देखते है देखे computer assisted evaluation implies the use of computer in evolution इसमें कहें कि जो computer assist evaluation है वो computer के जरीए ही होता है यहनकी जो computer assist evaluation है जिसमें marks देने का काम है इसमें computer के द्वारा ही होता है यह एक प्रके रहा है in competitive exam optical mark reader answer sheet are provided to the candidates अब देखे इसमें कि जो competitive exam है जब competitive exam होते हैं तो हमें omr sheet दी जाती है जिसके ओपर हम अपने roll number लिखके circle करते omr sheet आपने answer को circle करते तो जो omr sheet है वो computer के द्वारा check होती है तो वो किसके द्वारे चेक होती है the response marked by the candidates on omr sheet can be scanned by the omr device and the scan data can be recorded in the computer अब देखे जो omr sheets हैं जिसके ओपर हमने भी roll number भरा है जिसके ओपर हमने अभी circle करके भरा है अब जिसने उन जिन्होंने पहले exam दिया होगा UGC net का होता है ने वैसे तो उसमें क्या होता है कि जैसे आप कोई भी exam दोगे offline तो आपको महां पर circle करना होता है omr sheet पे अब omr sheet को computer के अंदर डाला जाता है तो वैसी device है जिसमें वो checking करता है तो साथ में उस data को अपने अंदर record करके रिखता है computer के अंदर ठीक है then the response can be evaluated using the computer program इसमें कि जो response है वो computer program द्वार देखा जाता है ठीक है friends यानि कि जो अभी exam student दे दिया है omr sheet पे तो वो mr sheet दाखिल की जाएंगी computer के अंदर उसके बाद computer जो है वो check करेगा response देगा कि यह जो जो इसका मुलांगन है यह कैसा रहा है यह जो शीट को चक करेगा it will lead to declaration of the result in lesser time and compare to manual checking इसमें कि बहुत कम समय लगता है अगर हम हाथ से चक करें जो manual checking करते थे पहले जो टीजा चक करते थे उसे काफी समय लगता था result आने में बहुत देरी होती थी अब omr sheet से क्या है जल्ड बहुत जल्दी आएगा time की बचत है the student performance data can be present in graphs and chart to analyze their trend or progress अब इसमें कहें कि जो student की जो performance है वो present ठीक है यहनकी वो graph पे chart पे वो analyze करके बताई जाएगे कि क्या का स्टुडेंट की जो progress रही है ठीक है इस वेन computer system evaluation computer service for evaluating and not for conducting test यह computer assist evaluation क्या करता है यह computer assist evaluation जो है वह बस computer अम्में बस मुलांकन करता है ना की test करवाता है मलग की computer system evaluation का काम क्या है सिर्फ test को check करना ना की test को conduct करवाना ठीक है क्या है computer based evaluation क्या है जिसके ओपर हम computer पर online test देते हैं जैसे की competitive exam तो computer assist evaluation क्या है कि जो इसके द्वारा test को check किया जाता है वह मैं शीट के द्वारा ठीक है वो हता है computer assist evaluation तो फ्रेंस यह था आज का lecture तो वीडियो चालगा लाइक करिए शेर करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए वट्साप ग्रूप के लिए description box पर दिएगे नबर में contact करिए मिलते के लिए वीडियो में तब तक के लिए धन्यमा थैंक्यू जै हिंद जै भारत